हाई फ्रेंस वेलकम टो अंसारी 29 माई नेम इस शाबा अंसारी दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं एड्रेसेबल फायरलाम सिस्टम के बारे में मैं इस वीडियो में आपको बहुत ही बेसिक से बताऊंगा यहनी जो हमारे इंजिनियर्स और टेक्निशन जो है ऐसा मेरा मानना है तो मैं आपको जो है बहुत ही बहुत ही सिंपल स्टैब बाइस समझाने कोशिश करूँगा का एड्रेसेबल फायरलाम सिस्टम एक्जेक्ली होता क्या और यह कैसे वक करता है तो इस वीडियो में दोस्तों हम यह जाने कोशिश करेंगे सबसाब पहले क इसमें जो है डिवाइस हम लोग कौन से यूज करते हैं फील्ड में अगर आप देखोगे तो कौन कौन से डिवाइस इस सिस्टम में आपको देखने को भी लेंगे उसके बाद हम लोग यह देखेंगे किस टाइप की वाइरिंग की जाती है इसमें इंटीग्रेशन क्या हो किस तरीके से किया जाता है और हम लोग अभी अप्लक सीखा है है मेरे यूट्व चैनल में चैनल में यह सारी चीजे आपको जो है बेसिक से बताने कोशिश करूंगा आपको में समझ के चलता हूं कि आपको एड्रेसेबल के बारे में कुछ भी नहीं पता है और मैं आपको बहुत ही बेसिक से इस सिस्टम के बारे में बताऊंगा और उसके तो इसके बात में और भी वीडियो बनाऊंगा अगर आपके कुछ भी डाउट्स रहेंगे तो आप मुझे बताई तो उस पर्टिकलर टॉपिक पे भी मैं एक सेपरेट वीडियो जो है बना दूगा दोस्तो यूट्यूब पर बहुत ही कम ऐसे चैनल से जो फाइर राम सिस्टम के रिलेटेड वीडियो बनाते हैं और अपलोड करते हैं इसमें से मेरा भी एक चैनल में प्लीज इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए क्योंकि जबी मैं नई वीडियो अपलोड करूं तो आप लोगों को उसका नोटिफिक्शन बिला और वीडियो देख सकें और वीडियो के देखने के साथ-साथ आपके अगर माइंड में जो भी डाउट से रहेंगे आप कमेंड बॉक्स में कर सकते हैं और प्लीज वीडियो पसंद लाइक कर दीजी और आपके फ्रेंद्स और कंबनी गूर्प में इस वीडियो को शेयर के लिजिए चलो आप वीडियो के शुरुबात करते हैं तो सबसे पहले हम लोग यह समझ लेते हैं कि एड्रेसेबल फायरलम सिस्टम जो होता है इसमें कौन-कौन से डिवाइज हम लोगों को फ आप कहीं भी जहां प्रोजेक्ट जाके देखेंगे या आप सर्विस इंडेस्ट्री में रहे हैं तो आप जाकर अगर यह देखेंगे तो आपको यह सारी चुर डिवाइजर आपको मिलेंगे मिलेंगे अब दोस्तों सेकेंड को नमारे मांइंड में यह आता है कि हम लोग इसको एड्रेसर बल क्यों बोलते हैं तो एड्रेसर हम लोग इसी लिए से कहते हैं कि इसके अंदर जितने ही पर डिवाइजर आप जो मैंने आपको बता है अभी इन सारे डिवाइजर की जो पीछे एड्रेसिंग की जाती है यह हम लोग जो है डिटेक्टर में 1,2,3 सरी कि और पर जासर गोहिते हैं उससे यह हमें फायदा होता है इससी एड्वानटेज होता है कि अगर इपकस कई भी हमारे एरिया में अगर फायर हो जाता है या कोई डिटेक्टर एक्टिवेट होगा है तो तो आपको उस device यह जो डिटेक्टर है उसका number और उसके साथ उसका location वालनी जिए L110 पेंटर एडिया तो आप जो है exactly उस location पर जा सकते हैं और चेक कर सकते हैं कि fire हुआ है यह वो false alarm है या exact alarm है या जो भी है आप वहाँ जाकर check कर सकते हैं और उसे जो है solve कर सकते हैं तो addressable fire alarm system क basic main advantage हो यहीं पर है अगर हम लोग इसके compare में conventional की बात करें तो conventional में अगर कोई भी डिटेक्टर activate होता तो आपको सिर्फ zone indicate होता है पैंदल पर जैसे कि मैंने पिछली वीडियो बता है अगर आप पीछली वीडियो नहीं देखा तो आप आई बटन पर मुसका link दे दूगा आ आप जाकर वीडियो देख सकते हैं तो वहाँ पर आपको जो fire panel है वहाँ पर आपको सिर्फ zone बताएगा और आपको पूरा entire zone चेक करना होता है one by one जितने भी detectors है उस zone में तो इसमें आपका time जाएगा और वैसे भी हम लोग जो है जो भी conventional panels होते हो हम लोग एक limited जो एरिया है लाइक हमारा गर 10,000 square feet का अगर एरिया है तो हम लोग वहाँ पर install करेंगे तो वो छोटे एरिया में हम लोग easily track कर सकते हैं और find कर सकते हैं लेकिन अगर आपका multi storage building है या अगर आपका मान लीजिए 30,000 square feet 40,000 square feet का आपका पूरा entire floor है तो वूस एरिया में उस पूरे field में cabins ह कुछ board rooms है अलग-अलग rooms है वक्षेशन है तो वहाँ पर trace करना थोड़ा difficult है इसलिए हम लोग क्या करते हैं जहां भी जो बड़े sites होती है तो हम लोग वहाँ पर addressable fire alarm system को use करते हैं दोस्ता मैं आपका बात हो यह addressable system होता है यह इसकी addressing कौन-कौन सा type की होती है अगर अलग- जिरो के वन्स और टैंस का जो दो option उसमें switches होते हैं आप switches के जरीए से विद्धे हल्प of switches आप जो है उसकी यह addressing कर सकते हैं अगर आपको 11 रख दीजिए 12 तो इस तरीके से आप simply जो है इसके addressing कर सकते हैं उसमें आप स्मोट डिटेटर में भी same rotator switch मिल जाएगा आपको ncp म स्ञावरी मिल जाएगा तो जिम संस्थाफ आपको switches मिल जाएंगे और आप इस तरीके से ईसके addressing कर सकते हैं इसमें अगर आप दूसरे जियांत आप इसमें आपका क्रेंच होता इसमें एक टाइप के डिटेक्टर को एड्रेसिंग देते हैं दोस्तों अब तक आपको इतना तो समझ में आ गया है कि अब हम लोग बात करेंगे कि इसकी जो वाइरिंग है वो किस तरीके से होती है अगर हम लोग कंवेंशनल की बात करेंगे तो वहाँ पर हम लोग क्लास भी वाइरिंग उस करते हैं यानि जो भी केबल जो फील्ड से निकलता है वो रिटन नहीं आता है वो end of land जो रिजिस्टर जैसे के मैंने बता है वह पिछली वीडियो में वह वहाँ पर जाकर end हो जाता है लेकिन अगर हम लोग एड्रेसेबल फार र से लाब यूश करते हैं ताप संपली जो जो सकते हैं आंसर कर सकते हैं class A wiring इंटरशेबल फार राई जस्टम class B wiring in conventional fire alarm system चलिए दोस्तों मैं एक लेयाओट लेता हूँ उस लेयाओट में मैं आपको किस तरीके से field में device का इंस्टॉल करते हैं एक चोटा सा इसमें जो होती है वाइरिंग सो लूप कहते हैं इसमें जो होती है इसमें जो होती है वाइरिंग सो लूप कहते हैं इसमें जो होती है इसमें जो होती है वाइरिंग सो लूप कहते हैं इसमें जो होती है इसमें जो होती है इसमें जो होती है इसमें जो होती है इसमें जो होती 55 devices, devices include detectors, MCP and hooters, तो यह monitor model, तो यह सारी जो devices है, उसमें हम जो install कर सकते हैं, तो यह depend करता है, manufacture to manufacture के हम लोग कितने device install कर सकते हैं, तो चलिए दोस्तों, मैं आपको एक layout के जरी, animation way के जरी आपको समझाने ही कोशुश करता हूँ, कैसे हम लोग जो फिल्ड में device को install करते हैं, के जरी आपको आपको समझ क के जरी का आपको समझाने हुआ इर कर अपको टियुआ हैं… तो फ्रेंज देखा आपने किस तरीके से पैंदल इंस्टॉल करने के बाद मैंने फील्ड में डिवाइस को प्लेसिंग किया उसके बाद मैंने जो केबल था डिटेक्टर्स का वो रिटेक्टर्स और लूपता हुटर के लिए तो इस तरीके से जो डिटेक्टर्स आब थे हम लोग अड्रीक्टर्स और ओर तीसरा होता है हमारा मोनिटर मोडिल वो राप इसलिए यूजकरते हैं हम लोग क्या करते हैं जो 2020 detectors है उसके बाद हम लोग isolator module यूज करते हैं आप सभी को पता होगा कि isolate का मतलब क्या आता circuit को break करना तो if in case अगर feed में कोई device जो है faulty हो जाता है या कुछ भी damage हो जाता है तो isolator क्या करता है उतने device को isolate कर देता है और बाखी circuit को continuous रखता है ताकि दूसरे जो device है उन पे इसका कुछ effect ना पड़े कुछ भी problem ना हो तो इसलिए हम लोग isolator यूज करते हैं in case our fault आ जाता है तो earth fault की वज़े से हमारे device दूसरे device भी troubles में जा सकते हैं दूसरे device भी faulty हो सकते हैं तो उनको बचाने के लिए उनको prevent करने के लिए हम लोग जो है वहाँ पर isolator module को use करते हैं अब दोसरा module है वो है control module जिसको हम लोग CM बोलते है short form में तो जो control module होता है इसका use होता है हम लोगों को कुछ दूसरा जो device है दूसरी जो party है उसको हम लोग को integration करने के लिए basically control module और monitor module यह हम लोग जो है integration purpose use करते हैं control module में हम लोग क्या करते हैं relay के थो जो है जो हभी हमारा device है like access control का panel है अगर हमें उसे trip कराने मान लीज़े हमारा fire call मिल गया fire alarm activate हुए है त उससे हम लोगों को integration करना access door सारे open होना चाहिए तो हम लोग control module का जो cable है वो हम लोग access control का जो panel है उसमें हम लोग दे देंगे जो fire input होता है जो कि मैंने एक वीडियो बनाए ता separate integration with वीडियो का link में आई बटन बजा दूँगा आप वीडियो देख लिजिए तो उससे हम लो security panel में भी इस cable को दे सकते है ता gift आपकी जो stop हो जाना चाहिए उसके बाद आप जो है इसे fire damper को दे सकते है कि fire in case fire हुआ तो fire damper आपकी close हो जाना चाहिए तो आप जो है इस control module के तो दूसरे जो device होंगे other party के वो आप जो है इसे integrate कर सकते है मानली जगा आपको builder के panel को भी अ उनका जो output लेता है अगर आपने fm200 system को install किया अगर वहां का पैनल आपका activate होता है तो आपके main panel को एक कैसे पता चलेगा तो monitor module के तो पता चलेगा हम लोग क्या करते हो आप एक monitor module install करते है लूप में और जो fire fm200 का जो पैनल है उसका हम लोग यहां पर monitor module में connect कर देखते है यह basically काम करता है no nc contact में जब आपका fm200 का signal nc देगा यानि आपका monitor module को जब nc connection मिल जाएगा उस time पर monitor module activate होगा और जो भी हम लोग ने monitor module में labeling किया हुए like fm200 activation तो आपके panel पर वहां पर लिख्या जाएगा fm200 activity fm200 panel gas release panel activated करके जो भी आपने वहां पर दिया होगा वो आप के main panel पर दिखाएगा तो basically monitor module का काम यह होता है वो जो है output लेता है और control module जो है वो output देता है दोस्तों मैं try करूंगा monitor module और control module का एक separate से अलग से video बनाने की और उसमें आपको wiring diagram की भी मैं समझाने कोशिश करूँगा और और अच्छे animation के जरी से आपको बताने कोशिश दोस्तों अगर वीडियो पसंद है तो please इसे like जरूर करना और आपके friends और company group में इस video को ज्यादा share करना और मुझे बताना आपके जो भी इस related system, related doubt है मैं आपकी पूरी कोशिश करूँगा इस comments के जरी साथ आपको queries all करने की, अगर comment में हमारी queries all नहीं होती है तो नीचे दि भी आपको mail पर reply करने की, दोस्तों इस video को please like कीजिए और अपके friends और company group पर इस video को share कीजिए, चलिए मिलते है अगली video तब तक के लिए, bye bye